Hey aspirants, welcome back to professional banking. स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सभी? तो गाइज, जैसा कि एसबीआई क्लर्क का आज लास्ट डेट है एग्जाम का, और मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं मेंस लेवल क्लासेस लेकर आऊँगा, और प्रॉमिस किया था कि 10 तारीख से लाऊंगा, लेकिन 11 और 12 को पेपर भी था, तो उसमें थोड़ा सा बिजी होने की वजह से मैं नहीं ला पाया। आज लेकर आया हूँ SBI clerk mains level puzzles and sitting arrangement की सीरीज़ है। इसमें सिर्फ पजल और सिटिंग अरेंजमेंट नहीं करेंगे, सारे मिसलिनियस टॉपिक को कवर करेंगे पजल्स सिटिंग अरेंजमेंट के साथ में, ठीक है। जैसे कि आपका कोडिंग डिकोडिंग होता है, चाइनीज कोडिंग आती है जो एडवांस लेवल की आती है, या इनइक्वलिटी हो गई जो कोडेड इनइक्वलिटी आती है, या आपकी रिवर्स सिलॉग्स हो गई, या कोडेड ब्लड रिलेशन हो गया, या कोडेड डायरेक्शन सेंस हो गया। तो जितने भी एसबीआई क्लर्क के टॉपिक हैं जो मेंस में आते हैं, वो सारे टॉपिक मैं इसमें कवर करूंगा। मशीन इनपुट भी अगर होगा तो उसको भी मैं इसमें ऐड करूंगा, ठीक है। और बहुत ही शानदार अप्रोच मुझे पता है इन सब चीज़ों की, तो उसको मैं शेयर करने की कोशिश करूंगा आपके साथ कि देखो मैं समझा पाता हूँ या नहीं आपको। कुछ अच्छी चीज़ें हैं जो बहुत शानदार चीज़ें हैं, तो उसको समझाएंगे। फिलहाल आज हम एक पजल लेकर आए हैं, एक ही पजल लाया हूँ, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं करेंगे, तो बहुत ज़्यादा 20 मिनट के आसपास का वीडियो रहेगा, ठीक है। तो उसको लास्ट तक ज़रूर देखना, बहुत ही शानदार पजल है, बहुत तगड़े अप्रोचेस हैं, वैकेंट सीट के साथ में पजल है। तो एक क्लर्क मेंस लेवल ही exact clerk mains level puzzle है ये, आपका 3 से 4 नंबर देखने को मिल जाएगा क्लर्क में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं वीडियो में क्या है। लेकिन उससे पहले इसको आप ज्वाइन कर लो, क्योंकि सारी पीडीएफ और लिंक वीडियो यहीं जा रही है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चलो, तो ये है मेरी आज की पजल। ये एक फ्लोर बेस्ड पजल है। इसमें कहा गया है कि आ, कुछ लोग हैं, मैं पजल ऑलरेडी मतलब बना रहा था तो मैं पढ़ा था पूरी पजल को, इस वजह से मैं बता रहा हूँ आपको। इसमें कुछ लोग हैं जो फ्लोर्स पे बैठे हुए हैं, उनका कुछ वेट दिया हुआ है, और इसमें एक फ्लोर वैकेंट भी है। तो बहुत ही शानदार लेवल है पजल का। एसबीआई क्लर्क, मैं एग्जाम एग्जैक्ट कहूँगा, एसबीआई क्लर्क में 3 क्वेश्चन तो मिनिमम इस पजल से बन जाएंगे आराम से, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं उसको बनाना। तो जैसे कि इसमें कहा गया है, एक हम जैसे पहले करते थे वैसा ही करेंगे, पहले स्टेप वाइज चलेंगे, चीज़ों को स्टेप वाइज करने की कोशिश करेंगे। देखो इसमें कहा है there are 8 people living on 9 different floors. 8 लोग हैं, 9 फ्लोर पर रहते हैं। They are, इनके नाम दिए हुए हैं, देखो कुछ नाम दिया हुआ है इनका, ठीक है। उसके बाद कहा है and 1 floor is vacant, एक फ्लोर वैकेंट है। The lowest floor is number 1 and above floor is number 2 and so on, ठीक है। And the top most floor is number 9, ठीक है। Each one has different weight, कुछ वेट है इनका, ये वेट दिया हुआ है, ठीक है। Are not necessary in the same order. उसके बाद यहाँ पर खत्म हो गया, ठीक है। तो हमें इतना पता चल गया कि 9 फ्लोर है, 8 लोग हैं, एक वैकेंट है, ठीक है। अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम करेंगे इनको प्रॉपर एक एक करके लिख लेंगे, ठीक है। चलो लिख लेते हैं एक बार। देखो नौ।
आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो और एक। आज मैं आपको सिखाऊंगा ना कि जब कंडीशन कम लिखनी हो, मतलब कंडीशन कोई ज़रूरी नहीं, देखो मेंस लेवल का जो पजल होता है ना उसमें क्या होता है ना कि आपको कंडीशन ज़रूरी नहीं कि आप कंडीशन लिखो सारी, ठीक है। जो कंडीशन ऐसी मिल जाए कि जिससे एग्जैक्टली पजल शुरू हो रही हो या आ, ऐसी कोई कंडीशन जिससे दो कंडीशन बन रही हो, तो आप वहाँ से भी शुरू कर सकते हो पजल बनाना। कोई ज़रूरी नहीं कि पूरी कंडीशन लिखो फिर बनाओ, क्योंकि लास्ट के जो मैंने प्रैक्टिस सेट्स करवाए हैं उसमें मैंने ये चीज़ सिखाई है कि कैसे हम कंडीशन के साथ साथ पजल बना सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आज मैं इसमें भी कोशिश डराइव करने की कोशिश करूँगा कि कैसे हम कंडीशन लिखते लिखते संग ही हम जो पजल है अपनी उसको बनाते बना बनाना शुरू करते हैं ताकि टाइम हमारा कम वेस्ट हो, ठीक है। तो इतना हो गया है हमारे पास, एक सेकंड रुकिए, हाँ इतना हमने कर दिया, हमने जो वो लिखना था वो सब लिख दिया। अब यहाँ पे आप चाहो तो उसको पर्सन लिख दो, पी लिख दो, और यहाँ पे वेट लिख दो, डब्लू लिख दो, ठीक है। वो समझ में आ जाएगा कहाँ पे आपको क्या पुट करना है। चलिए तो यहाँ से हमें स्टार्ट करनी है अपनी पता लिखना, ठीक है। तो कह रहा है the one who stay on the lower most floor whose weight is forty। तो सबसे नीचे वाले जो फ्लोर पे है, मतलब फर्स्ट फ्लोर पे, उसका वेट जो है क्या है, चालीस के जी है, ठीक है। Aman stays immediately above the one whose weight is thirty nine K G। तो अमन जो है ए, अमन जो है वो थर्टी नाइन के जी। ए मैंने क्यों लिखा, क्योंकि इसमें ध्यान से देखना जो नाम दिए हुए हैं, जो नाम दिए हुए हैं, अच्छा नहीं अमन का ए एम लिखना पड़ेगा, ए नहीं लिखना पड़ेगा, ए एम लिखना पड़ेगा, नाम मैच कर रहा है। करण है, निहाल है, संजय है, राम है, साहिल। एस दो बार आ गया तो एस को हमें देखना पड़ेगा, और ए दो बार आ गया, ए को हमें देखना पड़ेगा, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना आप लोग भी, ठीक। चलो अब देखो, Arnav lives on even number floor but not on eighth floor. अब ध्यान से देखना, अर्नव इवन पे रहता है और आठवें पे नहीं रहता है। तो अर्नव के लिए कौन कौन सी फ्लोर अब बची, अब बची दो, चार और छः। भाई नौ ही फ्लोर फ्लोर है ना, तो दो चार छः आठ यही थे, तो दो चार छः बचा। तो अर्नव का हमने सीधे सीधे लिख दिया कि अर्नव इन्हीं में से किसी में आने वाला है, और यहाँ पर भी लिख के हम काट देते हैं कि अर्नव चलो यहाँ पर नहीं आएगा, ठीक। चलो ठीक है, इतना हो गया। अब देखो Aman stays on even number floor. अच्छा अब कह रहा है अमन इवन नंबर फ्लोर पे रहता है। ध्यान से देखना, इवन दो चार छः आठ थे ना, दो चार छः और आठ इवन थे, क्या अमन दो पर आ जाएगा? आप देख के बताओ, आप पजल को देख के बताओ क्या अमन दो पर आ जाएगा? जो एक पर तो यार ये बैठा हुआ है और थर्टी नाइन के जस्ट ऊपर है, इसका मतलब अमन दो पर नहीं आएगा। अमन दो पर नहीं है तो किस पे पे आएगा? चार छः और आठ पर आएगा। चलो ठीक है, तो इसको चार छः और आठ लिख देते हैं, ठीक है, कि चार छः और आठ पर अमन आ जाएगा, ठीक। चलो अमन इतने पे आ जाएगा, ओके इतना हो गया। अब देखो ध्यान से, यहाँ तक हो गया था। The one whose weight is forty two K G stays immediately below the one whose weight is fifty K G. तो 50 किलो वाले के जस्ट नीचे कौन बैठा है? 42 केजी वाला बैठा हुआ है, ठीक है, ना बताया, ठीक है। फिर देखो the one who stay on the sixth floor whose weight is 47 KG, जो छठे पर बैठा है ना उसका वेट 47 केजी का है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, सही है।
Ram does not stay on the lower most floor and second floor is not vacant. तो जो राम है ना वो इस जगह पर नहीं आएगा, आर ए एम इस जगह पर नहीं आएगा, और ये फ्लोर वैकेंट नहीं होगा, वी ए सी लिखकर हम इसको काट देंगे, ठीक है, वैकेंट यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है। Chhaya stays immediately above the one whose weight is thirty five K G. तो छाया उसी के ऊपर रहती है जिसका वेट थर्टी फाइव के जी है और इमीडिएट ऊपर रहती है, ठीक है। फिर देखो Karan lives on one of the floor above Sanjay, Sanjay के फ्लोर के ऊपर कहीं रहता है करण का, करण है तो जो एस ए एन यहाँ लिखो संजय, और उसके ऊपर है कहीं करण के ए आर, ठीक है, चलो ठीक है। Aman does not stay on the eighth floor. लो अमन को एट्थ फ्लोर के लिए मना कर दिया, तो अमन अब कहाँ कहाँ बचा, चार और छः पर बचा, ठीक है। फिर देखो Arnav's weight is neither forty two nor forty five. तो अर्नव का वेट जो है वो क्या क्या नहीं होगा, फोर्टी टू नहीं होगा और फोर्टी फाइव नहीं होगा, ठीक है, ये वेट उसका नहीं होगा, ठीक। चलो ऐसे क्रॉस बना दो बड़ा सा ताकि पता रहे। फिर देखो eighth floor is not vacant. चलो आठवां फ्लोर जो है वैकेंट भी नहीं, यहाँ पे लिखा है अर्नव, स्लैश लगा दो और यहाँ पे लिख दो वैकेंट, वी ए सी, और इन दोनों को क्रॉस कर दो, ठीक है, इन दोनों को क्रॉस कर दो कि ये दोनों यहाँ पर नहीं आएंगे, ठीक। चलो Chhaya stays on an even numbered floor. अच्छा छाया भी इवन नंबर फ्लोर पे है। अब छाया भी अगर इवन नंबर फ्लोर पे है तो जाहिर सी बात है कि छाया किस पे किस पे आ सकती है, किस पे किस पे आ सकती है, दो पे तो आएगी नहीं छाया, क्यों, क्योंकि पैंतीस के जस्ट ऊपर बैठी हुई है, तो किस पे किस पे आ जाएगी, चार पे, छः पर और आठ पर, यही तीन तीन जगह छाया के लिए बच रही है। देखो चार छः और आठ ही बच रही है ना, चलो ठीक है। देखते हैं छाया इज नॉट, अच्छा Chhaya is not the second heaviest person. तो सेकंड हैवीएस्ट देखो ना पैंतीस यहाँ से लेकर सेकंड हैवीएस्ट आपका फोर्टी सेवन है, तो छाया का जो वेट होगा मतलब छः पर छाया यहाँ पर नहीं होगी, छः पर छाया नहीं होगी। चलो इसको छः हटा दे फिर यहाँ से, और यहाँ पर सिर्फ आठ लिख देंगे। भाई इस अगले कंडीशन में हमें पता चल गया छः पर नहीं होगी, तो यहाँ पे सी एच लिख के हम काट सकते हैं। चलो लिख कर काटे रहेंगे तो पता रहेगा कि यहाँ पर नहीं होगी, ठीक है। चलो Nihal lives on one of the floor above Ram. Ram के एक फ्लोर ऊपर ही बैठा है निहाल, राम के one of the floor above बोला है, one of the floor above मतलब समझते हो कहीं भी ऊपर हो सकता है निहाल, ठीक है, ये नहीं बताया कहाँ पर, लेकिन कहीं भी हो सकता है, ठीक है, फ्लोर अबव राम, ठीक है। Two people sit between Ram and Nihal and both of them stay on odd number floor. अच्छा अब देखना ध्यान से इस बात को, इसको थोड़ा सा मिटाते हैं। निहाल और राम के बीच में कितने लोग हैं यहाँ पे ना, जब वैकेंट, जब भी आप वैकेंट बनाना, इस बात का बहुत अच्छे से ध्यान रखना, जब भी वैकेंट बनाना, अगर बीच में कुछ लोग कहता है तो वो ध्यान से देखना फ्लोर बोल रहा है या पीपल बोल रहा है। तो इसमें बोला है पीपल, मतलब पर्सन रहेंगे, इसमें वैकेंट भी आ सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी है, नहीं भी आएगा इसकी भी पॉसिबिलिटी, वैकेंट आ सकता है। अच्छा आप देखना चाहते हैं अगला पढ़ो।
And both of them stay on odd number floor. अच्छा, ये दोनों ऑड नंबर फ्लोर पे होंगे। ऑड नंबर फ्लोर, अगर मान लो राम को बैठाता हूँ ऑड पे, तो इवन ऑड इवन, इसका मतलब 101% इसके बीच में वैकेंट आने वाला है, 101% है। अगर ये दोनों ऑड पे होंगे तो 101% है कि वैकेंट आने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑड लिख के इसको ऐसे लिख देंगे, ठीक है, ऑड, दोनों ही ऑड पे आएंगे, ठीक। चलो, vacant floor is not on an odd numbered floor. Vacant भी ऑड नंबर नहीं होगा, तो वैकेंट अगर ऑड नहीं होगा, वैकेंट अगर एट पे, दो पे नहीं होगा, वैकेंट यहाँ नहीं होगा, वैकेंट आठ पे नहीं होगा, तो वैकेंट चार या और छः पे, चार या छः पर ही बचा खाली, मतलब इवन चार और छः, छः में फोर्टी सेवन है, इसका मतलब वहाँ वैकेंट होगा नहीं, तो वैकेंट कहाँ होगा फिर, वैकेंट कहाँ होगा फिर, वैकेंट हंड्रेड एंड टेन परसेंट चार पे होगा। और जैसे ही ये बात मुझे पता चली कि वैकेंट चार पे होगा, जहाँ जहाँ मैंने चार की पॉसिबिलिटी लिख रखी थी सबको काट दूंगा। चार की पॉसिबिलिटी यहाँ थी, अमन का मिल गया मुझे, मिल गया। चार की पॉसिबिलिटी यहाँ थी, छाया का मिल गया मुझे, मिल गया मुझे। देखो एक एक कंडीशन से सब कुछ पता चल गया। अगर आ, छाया, एक मिनट रुको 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 रुको, देखो हाँ, अगर छाया अमन छः पर है और यहाँ पर भी चार मैंने लिख रखा तो चार को पहले हटाऊंगा। अब दो और छः में कंफ्यूजन था, तो ये भी पता कि छः पर तो अमन आ गया ना, तो कंफर्म हो गया आर दो पर आएगा, कंफर्म हो गया, पता चल गया। मतलब तीन लोग को तो सीधे सीधे तुरंत दिख गए जैसे ही वैकेंट मैंने रखा तुरंत, ठीक है। उसके बाद देखो Sanjay does not stay on the lowest floor, तो यहाँ पर संजय नहीं आएगा, इसको ऐसे लिख के स्लैश लगा के एस ए एन जे लिख कर काट देंगे, ठीक है। ये दोनों यहाँ पर नहीं आएंगे, ठीक। अब सबको सर्कल में बंद कर दो, पूरी पूरी पजल लगभग लगभग बनकर रेडी होगी, लगभग लगभग, ठीक है, लगभग पूरी पजल बनकर रेडी हो गई, क्योंकि जैसे ही मैंने वैकेंट को पुट किया मुझे तुरंत पता चल गया कि कौन कौन कहाँ बैठेगा, ठीक है। इसको कंडीशन में ये देखो मैं बंद इसलिए कर रहा हूँ ना क्योंकि ये हैबिट बन जाए, हैबिट जब बनेगी मेंस में तो बहुत काम आएगा ना। अब देखो मुझे वैकेंट जब पता चल गया तो मैं वैकेंट वाले को हटा सकता हूँ हर जगह से, जहाँ जहाँ वैकेंट लिखा हुआ है हटा दो, कोई दिक्कत नहीं है। वैकेंट वाले को मैंने यहाँ हटा, हटा दिया, ठीक है। अब देखना ध्यान से, मुझे किसके किसके बारे में एग्जैक्ट पता है। मुझे पता है कि छाया एट्थ पर बैठेगी, चलो छाया को बैठा दो, सी एच मतलब छाया को यहाँ पर बैठाया मैंने, थर्टी फाइव के जस्ट ऊपर बैठी हुई है, थर्टी फाइव के जस्ट ऊपर बैठी है। इस कंडीशन को मैं काट दूंगा ऐसे, हो गया मेरा कंडीशन खत्म, ठीक है। अमन के बारे में मुझे पता है छः पर बैठा हुआ है, अमन को मैं यहाँ बैठाऊंगा ए एम, ठीक है, और थर्टी नाइन के जस्ट ऊपर बैठा है, चलो थर्टी नाइन के ऊपर बैठा दिया, तो ये वाली कंडीशन भी मेरी चली गई। छाया यहाँ पर आएगा नहीं, हो गया, हटा दो इसको। आरव यहाँ पर अब नहीं आएगा, इसको भी हटा दो, ठीक है, ये हो गया। अब देखो आरव टू पर बैठा हुआ है, आरव को अगर मैं यहाँ बैठा हूँ, आरव टू पर बैठा हुआ है तो, टू और फोर्टी टू और फोर्टी फाइव से नहीं पता था, मतलब forty two slash forty five अब यहाँ पर नहीं आएगा, आरव का कंफर्म हो गया टू पर बैठा, ठीक है। ये वाली कंडीशन मेरी डन हो गई, हटा देंगे। संजय के ऊपर होगा करण, ठीक है, संजय के अच्छा, अच्छा एक मिनट रुको, उससे पहले ये वाली कंडीशन देखो, उससे पहले ये वाली कंडीशन देखो कि राम और निहाल के बीच में दो पर्सन होंगे और दोनों ही मतलब दो पर्सन होंगे और उनके बीच में ही कहीं ऑड आने वाला है और राम और निहाल दोनों ही ऑड पे होंगे। ध्यान से देखना, राम यहाँ पर नहीं आएगा, मतलब फोर्थ पहले नंबर पर राम इस पर नहीं आएगा, ठीक है, ठीक है, यहाँ तो आर ओ आ गया। राम को हंड्रेड परसेंट यहीं रखना पड़ेगा क्योंकि निहाल राम के ऊपर था, निहाल जो है वो राम के ऊपर था, राम को मुझे यहाँ रखना पड़ेगा हंड्रेड परसेंट। एक पर्सन ये, एक पर्सन ये जब मैं छोड़ूंगा तब निहाल मैं यहाँ रख पाऊंगा, रख पाऊंगा नहीं रख पाऊंगा, हंड्रेड परसेंट यही कंफर्म पता थी, ठीक है। अब देखो ध्यान से, ये वाली कंडीशन और दोनों ऑड पे आ गए, दो पर्सन है एक वैकेंट है, ठीक है। ये वाली कंडीशन, सॉरी सॉरी सॉरी, ये वाली कंडीशन भी मेरी हो गई, इसको ऐसे काट देंगे, ठीक है। चलो अब देखो ध्यान से, संजय के ऊपर करण होगा कहीं पे, संजय के ऊपर कहीं करण होगा, संजय भैया यहाँ पर नहीं आएगा, डाउन भी देखो लिखा हुआ ना, संजय यहाँ पर नहीं आएगा, इसका मतलब संजय कहाँ आएगा, संजय हंड्रेड परसेंट यहीं आएगा। अगर संजय यहाँ आएगा तो यहाँ पर कौन आएगा फिर, करण आएगा, करण आएगा, कंफर्म। अब ध्यान से देखना, ये वाली कंडीशन मेरी सिर्फ एक कंडीशन मेरे पास बची हुई है, ये वाली पचास और चालीस, पचास और चालीस की जगह कहाँ कहाँ है, पचास और बयालीस के लिए एक जगह ये बची हुई है और एक जगह ये बची हुई है। लेकिन ध्यान से देखो कि बयालीस जो है वो मना कर रखा है किसको, किसको मना कर रखा है बयालीस, आरव को मना कर रखा है। अगर मैं पचास और बयालीस को यहाँ रखूंगा, पचास और बयालीस को, तो मतलब ये गलत हो जाएगा। इसका मतलब मुझे पचास और बयालीस को कहाँ रखना पड़ेगा, ऊपर, यहाँ पर पचास रखूंगा यहाँ और बयालीस रखूंगा यहाँ, ठीक है। और जो बच गया, अब देखो, अच्छा फोर्टी फाइव भी यहाँ पर नहीं आएगा, तो फोर्टी फाइव यहाँ आएगा हंड्रेड परसेंट, फोर्टी फाइव वहाँ अगर आ गया तो अब कौन बचा, एक क्या बच गया यहाँ पे देखो, थर्टी सेवन बचा आई थिंक ना, हाँ थर्टी सेवन यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। थर्टी सेवन को यहाँ रख देंगे। एक पर्सन कौन बच रहा है, एक पर्सन आपका बच रहा है निहाल, संजय, साहिल, साहिल बच रहा है, ठीक है, साहिल, साहिल यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। ये सारी कंडीशन हमारी हो गई और ये कुछ फाइनल हमारा अरेंजमेंट बन के रेडी हो गया, ठीक है। तो I hope ये चीज़ें आपको समझ में आएंगी, कितना धीरे धीरे प्यार से समझाया हूँ, कैसे जै, जैसे जैसे हम कंडीशन हमें जो मिलती जा रही है उसको हम पीछे वाले कंडीशन से कनेक्ट करके एक नई कंडीशन रेडी बना दे रहे हैं और उससे हमारी पजल ईजिली बन जा रही है। सिर्फ एक कंडीशन आप देखो, जैसे ही मैंने वैकेंट रखा सारे चार एलिमिनेट हो गए, जहाँ जहाँ चार थे सारे एलिमिनेट हो गए और एक ही साथ मुझे तीन लोग की प्लेस वैल्यू पता चल गई, अमन की, छाया की और आरव की। जैसे ही तीनों की प्लेस वैल्यू मैंने इनको पुट किया, इसके बाद मुझे एक एक करके सारा डेटा मिल गया, ठीक है। तो कुछ इसी तरह से हम कंडीशन के साथ साथ बनाएंगे पजल को। अब कोशिश यही रहेगी मेंस लेवल में कि पहले ऐसा नहीं करेंगे कि कंडीशन लिख लें अलग, उसके बाद खोजे कौन सी कंडीशन पहले आएगी कौन सी कंडीशन बाद में आएगी, ये सब नहीं करना है। ऐसा करोगे ना पजल बनेगी नहीं, टाइम अलग वेस्ट होगा। कंडीशन जैसे मिले कि लगे कि हाँ यहाँ पे रखा जा सकता है, अगर मान लेता कि वहाँ पे कोई पॉसिबिलिटी बनती तो एक रख देता और उसको अलग से लिख लेता मैं, और एक को चलाता रहता और कंडीशन भी लिखता रहता साथ में, जैसे मैंने पिछले प्रैक्टिस सेट्स में कराए हैं, जो प्रीलिम्स वाले प्रैक्टिस सेट उसमें मैंने दो चीज़ें साथ में की हैं।
वो चीज़ें करता रहता। अगर मान लेता जो कंडीशन वो वाला जो मैं रख रहा हूँ वो गलत हो जाता तो मैं उसको हटा के फिर नई वाली दूसरी वाली कंडीशन पे रखना शुरू कर देता, ठीक है। बाकी मैं लिख रहा ही था तो कंडीशन लिखता रहता अलग से, ठीक है। वो भी मैं पजल लेकर आऊँगा, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि उसको कैसे करते हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। फिलहाल मैं एक ही पजल आज लेकर आया था, छोटा सा वीडियो बनाना चाहता था, बहुत बड़ा वीडियो नहीं बनाना चाहता था, ताकि आप लोग एक बार देखो क्या अप्रोच एग्जैक्टली मैं यूज़ करता हूँ जब मैं पढ़ाता हूँ या अपना पजल बनाता हूँ, ठीक है। अब अगर अच्छा लग जाए वीडियो तो लाइक करके ज़रूर जाना, कि मुझे भी मोटिवेशन मिलता है इस चीज़ से जब आप लाइक करते हो वीडियो को। दोस्तों के साथ शेयर करना, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मेरी अप्रोच आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो बताओ, फिर धीरे धीरे और मैं चीज़ें इसमें ऐड करूँगा। अभी मुझे मुझे सिलॉग्स आपको कराना है। सिलॉग्स मैं बता रहा हूँ ना कि इससे बेहतरीन अप्रोच पूरे यूट्यूब पर अगर मिल गई ना तो नाम बदल दूंगा मैं अपना। सिलॉग्स के धागे खोल के रख देंगे, सिलॉग्स इनइक्वलिटी और सिलॉग्स भाई साहब बवाल चीज़ पढ़ाने वाला हूँ मैं आपको। पूरा कंटेंट रेडी कर रहा हूँ अपने हाथों से, एक एक चीज़ें, एक एक जो कंडीशंस होती हैं, कंक्लूजन्स होती हैं, सब कुछ पढ़ाऊंगा। सिलॉग्स और रिवर्स सिलॉग एक साथ, मतलब एक गलती नहीं करोगे। रिवर्स सिलॉग ना दिखने में मतलब हलवा, जैसे हलवा खाते हैं ना वैसा वाला करोगे सॉल्व, इतनी बेहतरीन तरीके से सिलॉग को समझाऊंगा। तो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। चलो फिलहाल वीडियो में इतना था। ये देख लो आंसर्स का, आंसर मैच कर लेते हैं। करण, छाया, निहाल, अमन, करण, छाया, निहाल, अमन, संजय, फिर वैकेंट है, वैकेंट के बाद राम, आरव और साहिल, राम, आरव और साहिल। और इनका वेट देख लेते हैं, पचास, बयालीस, पैंतीस, सैंतालीस, पचास, बयालीस, पैंतीस, सैंतालीस, thirty nine, forty five, thirty seven, forty, ठीक है, एकदम सही बनाया है, ये आंसर है। टेलीग्राम मेरा ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम में इसके पीडीएफ में डाल दूंगा, ठीक है। फिलहाल वीडियो में इतना अच्छा, वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना, वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and God bless you all.